नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका तपस्वी IAS एकेडमी के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक्स के वीडियो कोर्स के अंदर। आज मैं Kardam Raval आप सबके साथ डिस्कस करूँगा इकोनॉमी की, भारत की कंडीशन जो है, भारत की इकोनॉमी है, इसकी कंडीशन क्या है, यानी कि यहाँ पर प्रोज एंड कॉन्स देखेंगे, भाई हमारे पास कितने पैसे हैं, इंटरनेशनल कुछ कुछ चीज़ों के अंदर हमारे कहाँ पर कौन कौन से रैंकिंग्स पड़ते हैं, कितने प्रतिशत हमारे देश के अंदर जो समस्या है, टैक्स पेयर्स जो है वो कितने हैं, फिर जो एनवायरनमेंट की इम्पैक्ट इकोनॉमी के ऊपर पड़ती है। तो इन कई मुद्दों के ऊपर जो है आज का लेक्चर जो है डिपेंड करने वाला है। तो मैं यहाँ पर आपके साथ एक डिस्क्लेमर शेयर करना चाहता हूँ। वैसे UPSC जो है वो कभी भी नंबर बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछता कि इंडिया के अंदर सेक्स रेशियो का नंबर क्या है या फिर चाइल्ड मोर्टालिटी रेट का परसेंटेज क्या है। तो कोई भी रैंकिंग या फिर नंबर या फिर परसेंटेज बेस्ड UPSC हालाँकि कभी क्वेश्चन नहीं पूछता, लेकिन मेंस के अंदर जो है आप आंसर कोट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो के अंदर हम जो भी नंबर्स देखने वाले हैं उन नंबर्स के ऊपर आप उसको याद नहीं रखेंगे, उसको रटने की ज़रूरत नहीं है। हमारा इकोनॉमिक सर्वे का लेक्चर आगे आने वाला है, उसके अंदर जो नंबर आएँगे वो सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक और ट्रस्टवर्दी नंबर्स होंगे। उन सारे नंबर्स के ऊपर जो है हम जो है फोकस करके उसको याद रख पाएँगे और उन सारे वर्ड्स को जो है आप लोग जो है अपने मेंस के आंसर राइटिंग के अंदर यूज करेंगे। इस वीडियो लेक्चर के दौरान जो भी नंबर्स आपको दिखाए जाएँगे कृपया करके उस नंबर्स को आप याद न रखें, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मैंने पहले भी लेक्चर्स में बताया है कि हम जो कोर्स चला रहे हैं उस कोर्स के अंदर नंबर्स मेजोरिटी केस में अंदर इंक्लूड नहीं करेंगे, बल्कि हम जो है नंबर्स को याद रखने के लिए एक स्पेशल लेक्चर रखेंगे। उस लेक्चर के अंदर जो नंबर्स दिए जाएँगे वो नंबर्स मोस्ट ट्रस्टवर्दी और मोस्ट ऑथेंटिक होंगे। तो वीडियो लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहूंगा कि ये जो वीडियो लेक्चर है आपकी ओर प्रस्तुत किया जा रहा है UPSC IAS exam के द्वारा, जो एक यूट्यूब चैनल भी है और यही एक यूट्यूब चैनल है जो सबसे पहले प्रोवाइड करती है the Hindu editorial YouTube के अंदर सबसे पहले, और काफी वेरियस अलग-अलग टॉपिक्स जो UPSC के कंटेक्स्ट में हेल्पफुल होते हैं, यहाँ पर डायनामिक टॉपिक्स के वीडियोस भी अपलोड होते हैं। तो UPSC IAS exam channel YouTube पर सर्च करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल से मत भूलिएगा। अगर आप वहां पर नहीं जुड़े हैं तो वहां पर बिल्कुल से जुड़ जाइए हमसे, काफी सारी नॉलेजेबल थिंग्स यहाँ पर हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो पहले देखते हैं कि जीडीपी की जो स्टैटिस्टिक्स है इंडिया के अंदर वो क्या है। नेशनल इनकम का जो हमारा रैंक है उसके हिसाब से हम दसवें नंबर पे है नॉर्मल जीडीपी के कैलकुलेशन के ऊपर, नॉमिनल जीडीपी के। और अगर आप पीपीपी की बात करो, पीपीपी क्या होता है? एक पीपीपी का मतलब फुल फॉर्म होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, और एक पीपीपी का मतलब होता है परचेजिंग पावर पैरिटी, तो यहाँ पर परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से अगर कैलकुलेट करें तो भाई हमारा रैंक जो है वो थर्ड है। कैसे भाई आपको एक एग्जांपल बता सकता हूँ। अगर समझ लिए एप्पल का एक मोबाइल है, लेटेस्ट मोबाइल जो अभी हाल ही में कोई लॉन्च हुआ हो, तो वो अमेरिका की खुद की कंपनी है, तो अमेरिका के अंदर उसके बायर्स जो होंगे उसको बाय कर पाएँगे, लेकिन विदेश के अंदर जो रैंकिंग बनेगी कि कौन से कंट्रीज में कौन से लोग जो है वो ज्यादा बाय कर रहे हैं, तो कोई नेशन अगर एप्पल का फोन बाय करता है वहाँ के लोग, तो वहाँ की स्पेसिफिकली अगर आउट ऑफ the context एक हिंदी वर्ड जो मैं आपको बोलूँ तो वो है औकात। तो कि, कौन से कंट्री के लोगों की कितनी औकात है, तो औकात के मामले में हम थर्ड रैंक के ऊपर आते हैं। परचेजिंग पावर पैरिटी थियरी को समझना है तो एक ही वर्ड अगर आप समझ सकते हो तो वो है औकात, उसको समझ लिया तो समझ लीजिए परचेजिंग पावर पैरिटी आपको समझ आ गई। कौन सी प्रोडक्ट कितने प्राइस के ऊपर हम लोग अफोर्ड कर सकते हैं, तो वर्ल्ड रैंकिंग के ऊपर अगर रैंक आएगा कि भाई कौन से कंट्री के लोग जो है वो आराम से इसको अफोर्ड कर पाएँगे, तो उसके अंदर हमारा रैंक थर्ड है। फिर जीडीपी ऑफ इंडिया जो है बिलियन के डॉलर्स के अंदर हिसाब करें तो भाई है इंडिया की है एक लाख, अ, ए, एक हजार अठारह सौ पचास करोड़, अ, एक, एक हजार आठ सौ पचास बिलियन डॉलर्स। तो अगर उसको कैलकुलेट करें रुपीस के अंदर तो है वो हंड्रेड लाख करोड़ की हमारी जीडीपी बनती है जो नॉमिनल जीडीपी है। और अगर परचेजिंग पावर पैरिटी की जो आप बोलोगे कि जीडीपी क्या है तो वो है 4700 बिलियन डॉलर्स। तो जीडीपी का ग्रोथ रेट हमारा अमूमन 5% रहा है पिछले तकरीबन 8-9 सालों के अंदर। तो पर कैपिटा इनकम की हमारी रैंकिंग है वन फोर्टी वन नॉमिनल जीडीपी के मुकाबले, और परचेजिंग पावर पैरिटी की अगर आप बात करें तो यहाँ पर हमारी रैंकिंग है 130th। पर कैपिटा जीडीपी की जो वैल्यू है वो है 1491 यूएस डॉलर्स, और ये भी जो है नॉमिनल के मुकाबले है। और अगर आप परचेजिंग पावर पैरिटी की बात करो उसके मुकाबले हमारी जो पर कैपिटा जीडीपी की वैल्यू है वो तीन हजार आठ सौ उनतीस डॉलर्स है। तो यहाँ पर पर कैपिटा का नंबर जो है वो कई बार बहुत हेल्प करता है मेंस की आंसर राइटिंग के अंदर, लेकिन आपको ये फिगर्स याद नहीं रखने हैं, ये आंसर्स के अंदर ये फिगर्स यूज नहीं करने हैं, ये एक ओवरव्यू ले रहे हैं। फिर है सेक्टरल कंट्रीब्यूशन to जीडीपी, तो एग्रीकल्चर का 14%, इंडस्ट्री का 25 और सर्विस सेक्टर का 61। तो आप कहेंगे कि यही डेटा जो है हमारे जो सेक्टरियल लेक्चर्स हमने पढ़े थे इंडिया के तीनों सेक्टर्स को स्टडी करते हुए, तो यहाँ पर ये डेटा मिसमैच होता है, ऑब्वियसली मिसमैच होगा। ऑथेंटिक डेटा इकोनॉमिक सर्वे वाले लेक्चर्स का ही आपको फॉलो करना है। फिर है लेबर कंट्रीब्यूशन to जीडीपी, तो एग्रीकल्चर में 50% है, इंडस्ट्री में 20% और सर्विस सेक्टर के अंदर 30% है, यानी कि सेवा सेक्टर में 30% लोग काम करते हैं। इन्फ्लेशन की अगर आप बात करें तो होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है उसका चार प्रतिशत रहा है पिछले छह साल के एवरेज के मुकाबले, और जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो है दस प्रतिशत। ये हमने वीडियो के अंदर सीखा है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है और आरबीआई जो है पहले कौन सा यूज करती थी और अब कौन सा यूज करती है। तो आपको याद यही रखना है कि भाई होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है वो पहले यूज हुआ करता था महँगाई को मापने के लिए, अब जो है उसको हटा के हमने शुरू कर दिया है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। तो, तो percentage of population below poverty line, planning commission जो था उस समय का ये कहता था कि 22 प्रतिशत लोग जो है वो जो है बिलो पॉवर्टी लाइन है। तो अभी नया सेंसस आया नहीं है, तो प्लानिंग कमीशन का डेटा यहाँ पर मैंने आपके लिए प्रस्तुत किया है। फिर गिनी कोएफिशिएंट आप देखेंगे, यानी कि इनकम इनइक्वालिटी, तो यहाँ पर 36.8 प्रतिशत लोग जो है यहाँ पर प्रतिशत आता है 36.8 प्रतिशत। और रैंकिंग के हिसाब से देखें कि वर्ल्ड लेवल पे हमारा कौन सा इनकम इनइक्वालिटी के अंदर जो रैंक है वो है सेवेंटी नाइन्थ रैंक। तो वैसे आपने एक नॉर्मल सी बात बोली होगी कि भी भारत की जो जो भी प्रॉस्पेरिटी हो मेजोरिटी इसकी दो प्रतिशत लोगों के पास है और 98 प्रतिशत लोग जो है वो दो प्रतिशत अमाउंट के अंदर एडजस्ट कर रहे हैं। यानी कि वर्ल्ड की इंडिया की पॉपुलेशन की 100 परसेंट पॉपुलेशन हो उसमें से दो प्रतिशत लोग इतने अमीर हैं जो 98 प्रतिशत का जो है फंड खुद के पास उनके पास है, और 98 प्रतिशत पब्लिक ऐसी है जो दो प्रतिशत जो नेशन की ओली पूरी की पूरी जो वैल्यू है उसके अंदर जो है अपने आप को समा लेते हैं और मैनेज कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो इनइक्वालिटी जो है वो 36.8 प्रतिशत है और यहाँ पर सेवेंटी नाइन्थ हमारा रैंक है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का 0.554 हमारा रेशियो निकल के आता है और हम रैंकिंग के मुकाबले जो है वन थर्टी सिक्स रैंक के ऊपर है। यहाँ पर हमने एक इंप्रूवमेंट किया है जो हम इकोनॉमिक सर्वे के लेक्चर के अंदर देखेंगे। इवन होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का भी जो जून का डेटा निकल के आया है वहाँ पे भी हमने इंप्रूवमेंट्स देखे हैं। महँगाई बहुत बड़ी है, फूड से फूड डिपार्टमेंट जो है उनके अंदर बहुत सारी महँगाई देखने को मिली है। फिर लेबर फोर्स की बात करें कि भाई इंडिया में 50 करोड़ लोग जो है वो लेबर फोर्स है, वहाँ पर जो है चाइल्ड लेबर भी इंक्लूड कर लिया है। तो इंडिया के अंदर चाइल्ड लेबर यहाँ पर है और ये डेटा जो है मैंने गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट से लिया है, यानी कि गवर्नमेंट को भी पता है कि चाइल्ड लेबर हो रहा है इंडिया के अंदर। तो अनएम्प्लॉयमेंट का सेल सिर्फ यहाँ पर चार प्रतिशत दिखाया जा रहा है नई सरकार के द्वारा, जो 2001 के सेंसस में जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट का स्केल 26.1 प्रतिशत था। तो 2011 का आप स्किप कर लो, तो अभी जो रिसेंट डेटा जो ये बताते हैं गवर्नमेंट ऑफिशियल अपनी वेबसाइट के ऊपर, तो ये तो सिर्फ चार प्रतिशत बोल रहे हैं, जो ये एकदम से अनऑथेंटिक डेटा नजर पड़ता है। तो मेन इंडस्ट्री इंडिया के अंदर जो है वो है टेक्सटाइल इंडस्ट्री। आप सबको पता है कि इंडिया जो है even British world time period के अंदर भी जो है टेक्सटाइल के अंदर बहुत आगे था और अहमदाबाद को मैनचेस्टर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। फिर जो है केमिकल, तो इंडिया में तकरीबन 112 से भी ज़्यादा तरह के केमिकल्स जो है वो नेचुरली और आर्टिफिशियली क्रिएट होते हैं और यहाँ पर इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो तकरीबन पैंतालीस पैंतालीस तरह के केमिकल का एक्सपोर्ट है। फिर फ़ूड प्रोसेसिंग की अगर आप बात करें तो इंडिया एक पेनिनसुलर कंट्री है और जो फ़िश जो है, फ़िश का यहाँ पर इंडिया का बहुत बड़ा एक्सपोर्ट है और इंडिया जो है वो यूएस, यूरोपियन यूनियन और मिडल ईस्ट के अंदर जो है गुजरात, महाराष्ट्र से बहुत सारी फ़ूड प्रोडक्ट्स जो है पैकेज फॉर्म के अंदर एक्सपोर्ट करता है। फिर स्टील की अगर आप बात करें तो वर्ल्ड लेवल के ऊपर चाइना से बाद जो कोई आता है कंट्री तो वो है इंडिया। इंडिया का स्टील जो है, इसकी जो डेंसिटी है और इसकी जो क्वालिटी है वो वर्ल्ड के अंदर बहुत ही अच्छी मानी जाती है, लेकिन हमारा एक्सपोर्ट जो है चाइना के मुकाबले बहुत कम है और इंडिया जो है वर्ल्ड के अंदर सेकंड लार्जेस्ट आप बोल सकते हो क्वांटिटी में नहीं बल्कि क्वालिटी के अंदर, स्टील के अंदर जो है वर्ल्ड लेवल पे अंदर हमारी क्वालिटी जो है स्टील की वो सेकंड रैंक के ऊपर है। फिर ट्रांसपोर्टेशन इक्विपमेंट, तो इसके अंदर भारत की शान बढ़ाता है टाटा कंपनी, मारुति सुजुकी वाली मारुति कंपनी और महिंद्रा कंपनी। तो ये तीन कंपनी ऐसी है जो इंडिया की ट्रांसपोर्टेशन इक्विपमेंट्स की एक्सपोर्ट के अंदर वर्ल्ड की शान बढ़ाता है। वैसे तो इंडिया के अंदर ह्युंडई और होंडा जैसी कंपनीज, मर्सिडीज, वॉक्सवैगन जैसी कंपनीज जो है अपना माल आके बेच जाती है और बहुत बड़ी अमाउंट के अंदर पैसा जो है इंडिया से बाहर लेके जाती है, इवन इंक्लूड्स मर्सिडीज बेंज। तो यहाँ पर जो है ट्रांसपोर्टेशन इक्विपमेंट में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की बैलेंस थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है, क्योंकि हमारा नेशन जो ट्रांसपोर्टेशन इक्विपमेंट्स बेचता है यानी कि सेल करता है किसी नेशन को, तो उसकी प्राइस जो होती है नीची होती है। वेरेज इंडिया के अंदर जो Volvo, Benz, Volkswagen, Hyundai, Honda जैसी कार्स जो है उसका यहाँ पर इंपोर्ट जो है वो मीडियम रेंज से लेके प्रीमियम और हाईली प्रीमियम कार्स का बहुत ही बड़ा है, तो यहाँ पर बैलेंस जो है गड़बड़ा जाता है। फिर है सीमेंट, तो एल एन टी से लेके अंबुजा से लेके हाथी सीमेंट से लेके बांगर सीमेंट तक बहुत बहुत यहाँ पर कंपनीज है, तो सिर्फ इंडिया के अंदर ही नहीं बल्कि विदेश के अंदर भी अपना जो है सामान भेजती है। तो बांग्लादेश के अंदर, म्यांमार के अंदर और श्रीलंका के अंदर इंडिया का सीमेंट एक्सपोर्ट बहुत ही अच्छा है। फिर माइनिंग इंडस्ट्री की अगर आप बात करें तो झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ वाले जो स्टेट है यहाँ पर माइनिंग इंडस्ट्रीज जो है इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। इवन कई कई जगहों पे बिहार और उत्तर प्रदेश का भी माइनिंग परफॉर्मेंस इंडिया के अंदर बहुत अच्छा है और इनका जो आउटपुट है वो जीडीपी के अंदर बहुत ही अच्छा कंट्रीब्यूट करता है। इवन अगर आप आंध्र प्रदेश, कर्नाटका की भी बात करें तो इनके नंबर्स भी बहुत ही अच्छे हैं। तो ये नंबर्स हमारे लिए कहीं इंपॉर्टेंट नहीं रखते, आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि कौन-कौन से स्टेट के अंदर इंडिया का परफॉर्मेंस यहाँ पर अच्छा है। तो पेट्रोलियम जो है वो भी हम अपने हिसाब से प्रोड्यूस करना शुरू कर दी है। इंडिया के अंदर जो मशीनरी है उसके अंदर अगर आप स्पेसिफिकली बात करें तो हरियाणा, और गुजरात जो है इनका जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है जो मशीनरी को प्रोड्यूस करता है, स्पेसिफिकली गुजरात के अंदर, स्पेसिफिकली सौराष्ट्र और राजकोट जो है वो मशीनरी के अंदर बहुत ही उम्दा काम करते हैं। और वर्ल्ड के अंदर जो है अब मानते हैं कि जर्मनी का जो मशीनरी होता है वो बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन हम जो है इंडिया से स्पेसिफिकली गुजरात में सौराष्ट्र और राजकोट रीजन के अंदर जो है राजकोट की प्रोडक्ट्स जो है वो जर्मनी के अंदर और स्विट्जरलैंड के अंदर भी जो है बेची जाती है। इवन स्विट्जरलैंड के बैंक का भी यहाँ पर इंडिया को एक ऑर्डर मिला था कि हमारी बैंक के लॉकर के लिए जो इनपुट पार्ट्स अगर आप बनाना चाहे तो आप हमें एक कोटेशन दे, और वहाँ पे इंडिया से राजकोट ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म करके वहाँ पे इनपुट पार्ट्स जो है यहाँ पर प्रोवाइड कराए थे। फिर अगर आप साउथ में देखें कि भाई IT sector का हब है इंडिया, तो सॉफ्टवेयर तो बनते ही बनते हैं वर्ल्ड लेवल के ऊपर हमारे वैल्यूएबल। फिर है फार्मास्यूटिकल कंपनीज, तो यहाँ पर जो है सन फार्मा, रैनबैक्सी और ऐसी कई सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज है जो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है और जो काफी अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो है गुड्स प्रोड्यूस करती है। और इसीलिए जो है वर्ल्ड लेवल के ऊपर वीजा की अगर आप कैलकुलेशन करो कि जो इंडिया के अंदर लोग विजिट करते हैं तो कौन से टेक के नीचे वीजा को यहाँ पर अप्रूवल मिलती है, तो सबसे ज्यादा जो है लोग इंडिया के अंदर आते हैं तो मेडिकल का मुद्दा लेके इंडिया के अंदर आते हैं। यानी कि जो जो ये फार्मास्यूटिकल और जो मेडिकल स्ट्रीम है इंडिया की, ये बहुत ही डाइवर्सिफाइड है। तो इन सारी चीज़ों को मिला के ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो इंडिया का 132 बताया जा रहा है, जो पहले बहुत ही खराब हुआ करता था। 160s, 170s, 180s के अंदर हम रहा करते थे, लेकिन अब जो है इंडिया के अंदर एलपीजी पॉलिसी के आने से लेके 1991 से लेके ये रैंक हमने डे बाय डे इंप्रूव करने की कोशिश की है और यहाँ पर 138 से हमने जंप मार के 136 और 136 से जंप मार के 134 और 134 से अब जो है 132 के ऊपर आ गए हैं। और अभी जो नया रिसेंट सर्वे जो इंटरनली कैरी आउट हो रहा है उसके अंदर बताया जा रहा है कि इंडिया का रैंक 126 से लेके 129 की रेंज तक पहुंच सकता है। तो ये इंडिया के लिए खुशखबरी की बात है। तो export of India, export and imports in India, तो किस तरीके से यहाँ पर जो है नंबर्स आते हैं। भाई इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वही जो है इंडिया को इनकम जनरेट करा के देगा और इंडिया का जो इंपोर्ट है वो इंडिया की इनकम को यहाँ से बाहर भेज देगा। तो ये तो एक छोटी सी सिंपल सी नॉलेज आप सबको पता है। तो टोटल एक्सपोर्ट वैल्यू जो है इंडिया की 310 यूएस बिलियन डॉलर्स की है और टोटल इंपोर्ट जो है हमारे चार चार सौ नब्बे बिलियन यूएस डॉलर्स के, यानी कि जो डिफरेंस बनता है वो बनता है 180 बिलियन डॉलर्स का। तो ये कैसे बनता है? ये बनता है हमारी एक छोटी छोटी एक्टिविटीज से, कोका कोला पीने से, मैकडोनल्ड का बर्गर खाने से, पिज्जा हट का, डोमिनोज का पिज्जा खाने से, और ऐसी कई छोटी छोटी एक्टिविटीज से जो है हम इस नंबर को 132 135 करोड़ की पॉपुलेशन जो है कहीं ना कहीं छोटी छोटी एक्टिविटीज से क्या करती है, सारी चीजों को यहाँ पर बना के ले देती है नंबर को 180 बिलियन यूएस डॉलर्स। हमारे एक्सपोर्ट बहुत ही अच्छे हैं, नो डाउट यहाँ पर कोई स्टैटिकनेस नहीं है, कोई स्टेबिलिटी नहीं है, फिर भी हमारे एक्सपोर्ट अच्छे हैं। लेकिन हमारे इंपोर्ट्स क्यों बढ़ जाते हैं? इंपोर्ट्स बढ़ जाते हैं क्योंकि जो चीजें हम कंज्यूम करते हैं उनसे। तो आप कई बार तो ऐसा भी बोलोगे कि सर जो पिज्जा है या फिर बर्गर है या कोका कोला है तो ये हम इंपोर्ट तो नहीं करते। सही बात है, आप लोग इंपोर्ट नहीं करते, लेकिन ये लोग जो है विदेश में अपना पैसा यहाँ से कन्वर्ट करके लेके चले जाते हैं। और आपको मैं ये फूड चेन की अगर बात कर दूं तो जो भी फूड चेन यूएस की और यूनाइटेड किंगडम की है तो उन लोगों की फूड चेन का मेन मसला ये है कि जो इंग्रेडिएंट्स है वो यहाँ से आते हैं। इवन एक टाइम हुआ करता था जब कोका कोला यानी कि लहर कंपनी की जो प्रोडक्ट्स बनती थी वो उसका जो पानी भी आता था वो भी विदेशी आता था, तो पानी भी वो लोग हमारा यूज नहीं करते थे, वहां पर भी जो है वो बड़ा बड़ा अमाउंट यहाँ से ट्रांसफर करके लेके चले जाते थे पानी के नाम के ऊपर भी। तो एक्सपोर्ट्स गुड के अंदर अगर हम बात करें कि इंडिया क्या क्या एक्सपोर्ट करता है, सॉफ्टवेयर, पेट्रोकेमिकल्स, सॉफ्टवेयर के लिए south India the best thing, petrochemicals के अंदर रिलायंस जो है बहुत ही उम्दा काम कर रहा है, फार्मास्यूटिकल्स के अंदर नंबर वन परफॉर्म करती है Sun Pharma company. Precious stone जो है इंडिया के अंदर जो पेनिनसुलर रीजन है उसके कारण स्पेसिफिकली मध्य प्रदेश, बिहार जो है वहां से कई सारे प्रेशियस स्टोन्स निकल के मिल के आते हैं, उसको सिर्फ मोल्ड करना है, शेप करना है, पॉलिश करना है और विदेश के अंदर इसको बेचना है। तो अमेरिका, बेल्जियम ऐसे कई सारे कंट्रीज है जहां पर जो है इंडिया प्रेशियस स्टोन बेचता है। टेक्सटाइल के लिए तो इंडिया जो है सदियों से फेमस है, मशीनरी के लिए गुजरात बहुत ही उम्दा काम करता है। आयरन और जो है छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार जो है इनके कारण इंडिया का नाम है। यहाँ पर केमिकल्स के अंदर हमने पहले ही डिस्कस किया, ऑटोमोबाइल्स के अंदर टाटा, महिंद्रा ऐसी कंपनीज जो है वो इंडिया का नाम रोशन करती है एक्सपोर्ट रिलेटेड के अंदर। और मैं बता दूं कि इंडिया से जो छोटे डेवलपिंग कंट्रीज है, डेवलपिंग है लेकिन हमारी तादाद के अंदर थोड़े कम है, तो उन कंट्रीज के अंदर ऑटोमोबाइल्स के अंदर देखिए भाई इंडिया के अंदर क्या चलता है, टू व्हीलर के अंदर एक्टिवा और सुजुकी का एक्सेस, तो उसी तरीके से ऐसे छोटे छोटे जो कंट्रीज है वहां पर जो है मारुति और महिंद्रा का परफॉर्मेंस बहुत ही उम्दा है। इवन जो हमारे हीरो है, पहले जो हीरो होंडा हुआ करता था, आज जो हीरो है उसका भी जो है सेल्स बहुत ही अच्छा है। इवन पाकिस्तान के अंदर भी हमारी कंपनी जो है बहुत ही ग्रेट परफॉर्म करती है। तो यहाँ पे इंपोर्ट गुड की अगर बात करें कि इंडिया क्या इंपोर्ट करता है तो क्रूड ऑयल इंपोर्ट करता है, जो सबको पता है। रो प्रेशियस स्टोन्स, तो यहाँ पर आपको पता होगा कि गुजरात का जो सूरत है वो वर्ल्ड फेमस है डायमंड के लिए। तो डायमंड जो है यहाँ पर पॉलिश कराने के लिए आते हैं, यानी कि रो प्रेशियस स्टोन, डायमंड्स भी जो है यहाँ पर स्टोन के अंदर इंक्लूड होते हैं। फिर जो है मशीनरी भी हम इंपोर्ट करते हैं भाई, जर्मनी जो है उनसे हम कई सारी मशीनरी इंपोर्ट करते हैं, अमेरिका से, यूएस से और रसिया से। हम भी जो है एक्सपोर्ट करते हैं, लेकिन जो है हम अब ऐसा मानते हैं कि हमसे अच्छा वहां से मिल रहा है तो हम वहां से इंपोर्ट करते हैं। इवन जो मशीनरी का इंपोर्ट है वो चाइना से भी बहुत बढ़ गया है अब तो। फर्टिलाइजर्स हम इंपोर्ट करते हैं, मैक्सिमम फर्टिलाइजर इंडिया जो इंपोर्ट करता है वो चाइना से करता है। कोल इंपोर्ट करता है वो भी चाइना से बड़ी अमाउंट के अंदर करता है। स्टील इंपोर्ट करता है, चाइना से बड़ी अमाउंट के अंदर स्टील इंपोर्ट करता है, क्योंकि चाइना जो है वो बहुत ही बड़ा स्टील एक्सपोर्टर है। और केमिकल्स जो है उसके अंदर भी जो है इंडिया चाइना से बहुत सारे केमिकल्स इंपोर्ट करता है। तो मेजर एक्सपोर्ट पार्टनर्स अगर हम कहें कि कहाँ कहाँ पर हम अपना झंडा गाड़ते गए हैं तो वो है यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर यूनाइटेड अरब अमीरात जो लिटिल स्पार्टा के नाम से जाना जाता है, फिर चाइना के अंदर पाँच प्रतिशत, सिंगापुर के अंदर पाँच प्रतिशत, हांगकांग के अंदर चार प्रतिशत। इसके पीछे वाले जो कंट्रीज है वो चार से भी कम वाले हैं और कहीं पे तो जीरो के बाद कई जीरो लगने के बाद कुछ नंबर खुलता है। तो मेन इंपोर्ट पार्टनर्स जो है जिससे हम अपना पैसा गवाया करते हैं वो है चाइना से ग्यारह प्रतिशत, यानी कि हमारा डिफरेंस ही सिक्स प्रतिशत हो जाता है यहीं पे। अरब से सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत, अरब अमीरात से, और सऊदी अरेबिया से सिक्स पॉइंट सेवन प्रतिशत। और हम जो हमारा एक्सपोर्ट है सऊदी अरेबिया के सामने वो है जीरो पॉइंट सेवन थ्री और यहाँ पर हमारा इंपोर्ट है वो है सिक्स पॉइंट सेवन प्रतिशत। जो इंडिया है बहुत बड़ी अमाउंट के अंदर क्रूड ऑयल सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड अरब अमीरात से इंपोर्ट करता है। इवन स्विट्जरलैंड जो है उनसे भी हम कई सारी चीजें इंपोर्ट करते हैं। कैसे करते, क्या करते हैं, आपने सोचा होगा कि वो ठंडे प्रदेश से हम क्या करते हैं। भाई जो वुड है वो इंडिया के अंदर बहुत बड़ा वुड यहाँ पर स्विट्जरलैंड से आता है और कई सारी चीजें जो है यहाँ पर स्विट्जरलैंड से आती है। तो स्विट्जरलैंड का गोल्ड बहुत ही ज्यादा इंपोर्ट होता है, वुड इंपोर्ट होता है और लेदर भी इंपोर्ट होता है। इसके अलावा क्या चीजें यहाँ पर हम इंपोर्ट करते हैं आप गूगल के ऊपर सर्च कर सकते हैं। तो strength and weakness of Indian economy, FDI का हमारा 40 बिलियन डॉलर्स का स्टॉक पड़ा है, एक्सटर्नल डेप्ट हमारा 300 बिलियन डॉलर है, पब्लिक डेट हमारा एक, एक हजार तीन सौ बिलियन डॉलर से छियासठ प्रतिशत है जीडीपी का, तो ये बहुत बड़ी अमाउंट है। फिस्कल डेफिसिट हमारी 100 बिलियन डॉलर की है जो जीडीपी की पाँच प्रतिशत है, यानी कि पब्लिक डेट और फिस्कल डेफिसिट को मिला के ही 71 प्रतिशत हमारी जीडीपी खत्म हो जाती है। इकोनॉमिक एड हमें विश्व के बड़े-बड़े कंट्रीज से अगर मिलती है तो वो है दो बिलियन, और यहाँ पर फॉरेन रिजर्व जो हमारे पास है वो 280 बिलियन का है। तो इसके अंदर कोई खुश होने वाली बात नहीं है, ये हमारा ही पैसा जो है हमें दिखाया जा रहा है कि हमारे पास इतना फॉरेन रिजर्व है जो इंडिया से ही कलेक्ट करके बनाया गया है, ये कोई हमने एक्सपोर्ट कर करके नहीं कमाया है। फिर है करंट अकाउंट डेफिसिट जो हमारी 88 बिलियन डॉलर है, यानी कि 4.8 परसेंट ऑफ जीडीपी, यानी कि 66 plus 571 plus 4.8 is equal to 75.8। तो यहाँ पर हमारी जीडीपी यहीं पर खत्म हो जाती है। Two third of GDP is been ruled rolled out due to public debt, fiscal deficit और करंट अकाउंट डेफिसिट। तो इंडिया की जो क्रेडिट रेटिंग है वो की, की गई है भाई दो कंपनीज के द्वारा। एस एंड पी वो कहती है लोएस्ट इन इन्वेस्टमेंट ग्रेड। आपको लगता होगा कि इंडिया के अंदर बहुत बड़े इन्वेस्टर्स आते हैं, लेकिन नहीं, एस एंड पी कहती है कि भाई इंडिया के अंदर कुछ खास नहीं है। बिल्डिंग बिजनेस बेस इसके मुताबिक जो है इन्वेस्टमेंट ग्रेड जो है बहुत ही लो है हमारा। इसके अलावा लोएस्ट बोलते हैं इसको, तो लो भी नहीं बोलते, लोअर लो लोअर लोएस्ट होता है, तो ये लोएस्ट बोलते हैं एस एंड पी वाले, जो एक बहुत ही बड़ी क्रेडिट रेटिंग है। इसके अलावा जो मूडी नाम की एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है उसके मुताबिक हम जो है स्टेबल है। तो यहाँ पर मैंने एक Indian Economy के लिए स्टेटिस्टिक्स के रिगार्डिंग एक पॉइंट रखा है कि भाई upsc कभी भी प्रीलिम्स या फिर मेंस के अंदर जो है परसेंटेज बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछती, नंबर बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछती, रेशियो बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछती। हालाँकि यहाँ पर बैंकिंग रेट्स के बारे में कहीं कुछ क्वेश्चन आ सकता है कि repo rate, reverse repo rate, CRR के रिगार्डिंग जो चेंज हुआ है उसके मुताबिक जो है मार्केट के अंदर और लोगों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इसके बेस के ऊपर आंसर पूछ सकते हैं। तो वहाँ पर जो है आप नंबर्स कोट कर सकते हैं, लेकिन नंबर्स कहाँ से लेने हैं, हमारे इकोनॉमिक सर्वे वाले वीडियो लेक्चर से। तो यहाँ पर लेटेस्ट डेटा कुछ इकोनॉमिक स्टेटिस्टिक्स वाला है। बैंक रेट आठ प्रतिशत, रेपो रेट आठ प्रतिशत, रिवर्स रेपो रेट सात प्रतिशत, सी आर आर चार प्रतिशत, एस एल आर बाईस प्रतिशत, बेस रेट दस प्रतिशत, पी एल आर बारह से पंद्रह प्रतिशत के बीच, डिपॉजिट रेट आठ से नौ प्रतिशत के बीच, सेविंग रेट डीरेगुलेटेड, कोई भी यहाँ पर स्पेसिफिक नंबर नहीं है। नॉर्मली जो भी बैंक है वो तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत दे रही है और कुछ बैंक ऐसी है जो एक लाख से लेके ढाई तीन लाख की डिपॉजिट अगर आप रखते हो तो छह प्रतिशत तक के पैसे दे देती है। फिर है गिनी कोएफिशिएंट छत्तीस पॉइंट एट परसेंटेज, एक्सपोर्ट जो है तीन सौ प्लस बिलियन डॉलर्स का है, इंपोर्ट जो है चार सौ सत्तर बिलियन डॉलर्स का है, एफ डी आई स्टॉक हमारा पचास बिलियन डॉलर्स का है, फॉरेन रिजर्व जो है तीन सौ पचास बिलियन डॉलर्स के है, ग्रोस एक्सटर्नल डेट जो है चार सौ पचास बिलियन डॉलर्स के है, पब्लिक डेट 68.05 प्रतिशत of GDP, that is approximately 1.5 trillion billion dollar trillion dollars. और यहाँ पर जो है बजट डेफिसिट है वो छह प्रतिशत जीडीपी का, रेवेन्यू जो है एक सौ छियानवे पॉइंट चार बिलियन डॉलर्स का है, एक्सपेंसेस है हमारे तीन सौ आठ पॉइंट आठ बिलियन डॉलर्स और हमें इकोनॉमिक एड स्पेसिफिकली 2.107 बिलियन यूएस डॉलर्स की मिलती है। तो नंबर्स याद नहीं रखने हैं, ये आपको याद रखना है, सिर्फ वर्ड्स याद रखने हैं। Large increase in registered indirect as well as direct tax payer. तो जीएसटी के आने से पहले लोगों को लगता था कि ये गलत चीज हो रही है, हम इसके लिए तैयार नहीं है, यहाँ पर स्पेसिफिक नॉलेज की ज़रूरत होगी। सारी चीज़ों को मिला के आज जो है एनिवर्सरी भी हो गई जीडीपी के जी जीएसटी की। तो जीएसटी के अंदर पंद्रह पचास प्रतिशत जो है इंक्रीमेंट देखने को मिला और यहाँ पर जो है टैक्स पेयर का इंक्रीमेंट देखने को मिला और जो वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन है उसके अंदर भी बहुत बड़ा नंबर इंक्रीज हुआ है। तो सर्वे के मुताबिक जो है पहले जीएसटी से लोग डर रहे थे, लेकिन आज जो है जीएसटी से देश को जो है बहुत बड़ा फायदा हो रहा है और कई सारे लोग जो है यहाँ पर इकोनॉमिकली अगर देखा जाए तो इकोनॉमी भी स्ट्रांग हुई और कई लोग जो है यहाँ पर जीएसटी के दायरे में अंदर आके खुश भी है कि भाई उनको क्रेडिट भी मिल रही है। इसके अलावा यहाँ पर जो नॉर्मली बात करें कि नौ नवंबर 2016 से लेके 18 लाख लोग जो है इनकम टैक्स पेयर्स बढ़े हैं। तो यहाँ पर एक तरीके से लोग ये बोल रहे हैं एक एंगल से कि ये जो नई गवर्नमेंट है उसको सपोर्ट करने के लिए युवा वर्ग के अंदर और कई अलग-अलग जो भारत की आवाम है उसके अंदर ऐसा सोच में आया है कि भाई टैक्स हमें भरना चाहिए। तो मैं आपको एक स्पेसिफिकली इकोनॉमिक एंगल से बता दूँ कि भाई ये 18 लाख का जो नए टैक्स पेयर्स का जो नंबर है, भारत के अंदर 3% लोग भी टैक्स नहीं भरते हैं टोटल पॉपुलेशन में से। तो यहाँ पर इन 18 लाख लोगों का इंक्रीज होना ये कोई खास बात नहीं है। हमारी पॉपुलेशन जिस मुकाबले बढ़ रही है तो उसके अंदर जो यूथ है वो यूथ ही जो है ये 18 लाख तो बहुत ही छोटा नंबर है, बहुत बड़ी मात्रा के अंदर भारत का यूथ जो है वो 18 क्रॉस कर रहा है। 18 क्रॉस करके ही आप पान कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक सौ चार रुपए में जो है आपका पान कार्ड बन के आपके घर में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दो चीजें बताना चाहूंगा। पॉपुलेशन के मुकाबले यहाँ पर 18 लाख का नंबर देखने को मिला इंक्रीमेंट का। पॉइंट नंबर टू, आप जब भी 18 साल क्रॉस करो, अपना भाई हो, अपनी बहन हो, अपने फैमिली का कोई भी मेंबर हो, रिलेटिव हो, कजिन हो, उनको आप ये बताओ कि भाई पान कार्ड रजिस्टर करवा ले, यानी कि पान कार्ड बनवा ले, और जैसे ही 18वां साल खत्म होता है तब से नील रिटर्न फाइल करना शुरू कर दे। नील रिटर्न मानी कि मैं टैक्स के दायरे में नहीं आता हूं, ऐसे रिटर्न्स फाइल करना शुरू कर दे, क्योंकि ये जो है आगे आने वाले समय के अंदर जब भी आप अर्न करना शुरू करो गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर सर्विस करते हुए या फिर आप अर्न करना शुरू करो from any kind of business और सर्विस, तो आप जो है अपना पिछला रिकॉर्ड दिखा सकते हो। आपकी जो है गुडविल और क्रेडिट वर्दीनेस दोनों बहुत ही इंप्रूव होगी अगर आप जो है पान कार्ड होल्डर है और 18 साल खत्म होने के बाद हर साल जो है आप अपना आईटी रिटर्न यानी कि income tax return nil return के तौर के ऊपर भी अगर फाइल कराते हो तो। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है और ये जो एज एन सिटीजन जो आपकी गुडविल है, ये आपकी गुडविल को एनहेंस करता है। तो नील रिटर्न का फाइलिंग करवाना बहुत ही अच्छी बात होती है और इसके आप जो है गुड पॉइंट्स जो है, प्रोज जो है, इसके रिगार्डिंग आप कहीं पर भी सर्च भी कर सकते हो। तो इसके ऊपर बहुत बड़े ब्लॉग्स भी लिखे हुए हैं, तो नील रिटर्न फाइल जरूर से करवाइएगा। ये आप अपने आप से भी करवा सकते हैं, आपको इसके लिए कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास जाने की जरूरत नहीं है। आपको कोई ब्लॉग मिल जाएगा या आपको एक पीडीएफ स्टेटअप मिल जाएगा, गवर्नमेंट की वेबसाइट के ऊपर भी एफएक्यू मिल जाएंगे, वहां पर भी आपको सिखाया जाएगा। ये सारी चीजें भी नहीं करनी है तो यूट्यूब के अंदर बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है कि नील रिटर्न कैसे फाइल करें, खुद का जो है self attested income tax return कैसे फाइल करें। तो ये करना बहुत जरूरी है। देश को यहाँ पर पता चलेगा कि कितने लोग जो है वो टैक्स आगे जाके समय के अंदर भी भर सकते हैं। तो ये नंबर जो है बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है देश की इकोनॉमी के लिए भी, विश्व का यहाँ पर भरोसा भी बढ़ता है। तो Indian formal sector is substantially greater than what is currently is believed to be. तो इंडिया का जो फॉर्मल सेक्टर है, जहां पर जो है स्पेसिफिकली एम्प्लॉयमेंट की अगर आप बात करें तो यहाँ पर non farmer non farm payroll का जो नंबर है वो करंटली जो दिखाया जा रहा है इससे काफी गुना अच्छा है। इवन जो ईपीएफओ और ईसीआईएस जो है प्रोविडेंट फंड के रिगार्डिंग भी एम्प्लॉयमेंट का जो नंबर है वो ये काफी बहुत ही अच्छा नंबर्स दिखाता है। फॉर्मल सेक्टर जो है पेरोल का, यहाँ पर 31 प्रतिशत ऑफ नॉन एग्रीकल्चर वर्कफोर्स काम करती है और जो फॉर्मेलिटी है डिफाइन की जाती है यहाँ पर जीएसटी के नेटवर्क के अंदर कि यहाँ पर जो फॉर्मल सेक्टर पेरोल शेयर है वो तिरपन प्रतिशत तक देखा जाता है। तो यहाँ पर जो नंबर जिस तरीके से देखने को मिलते हैं इससे ये बहुत ही बड़ा नंबर है। तो ये कहीं ना कहीं एक नेगेटिव पॉइंट भी है कि भाई जो लोग नंबर दिखाते हैं या फिर जो शो करते हैं अपनी इनकम बोलो या फिर जो है अपना बिजनेस बोलो, वो गलत नंबर दिखाते हैं। States prosperity is positively collateral with international trade and interstate trade. इसका सिंपल सा मतलब ये है कि अगर कोई स्टेट जो है वो अपने नेबरिंग स्टेट या फिर इंडिया के कोई भी स्टेट के साथ जो है अपना माल उनको बेचता है तो इसका मतलब है स्टेट खुद प्रॉस्परस है। कैसे आप बाहर कैसे भेजोगे चीज को, कब उसको सेल करोगे? आप तभी सेल करोगे जब आपके पास एक्स्ट्रा है। जम्मू कश्मीर से सेब क्यों आते हैं? जम्मू कश्मीर के पास इतने सेब है कि उनको नहीं चाहिए भाई, उनको फ्री में भी नहीं चाहिए, इसलिए तो वो सब दे रहे हैं। जितने उनको चाहिए उतने उसके पास है, घर घर में सेब है, आप नहीं चाहिए हमको तो ये इंडिया को दे रहे हैं। पूरे इंडिया के मेजोरिटी स्टेट के अंदर जो सेब मिलते हैं वो आते हैं जम्मू कश्मीर से। तो उसी तरीके से सेफ्रॉन की अगर आप बात कर लो तो इंडिया के अंदर जम्मू कश्मीर जो है सेफ्रॉन जो है इंटर स्टेट भी सेल करता है। इसके अलावा मैंगोज की बात कर लो तो गुजरात जो है वो बहुत ही अच्छी मैंगोज जो है सेल करता है क्वालिटी की और टेस्ट की कंपैरिजन के अंदर। दूसरी बात, इंडिया जो है वो ग्राउंड नट प्रोड्यूस करने के अंदर, गुजरात जो है इंडिया के अंदर ग्राउंड नट प्रोड्यूस करने के अंदर नंबर वन रैंक के ऊपर है। यानी कि ग्राउंड नट ऑयल जो बनाया जाता है या फिर पीनट्स जो होते हैं, यानी कि ग्राउंड नट से जो भी सारी चीजें बनाई जाती है अनटिल जो है जो काव के लिए, ऑक्स के लिए जो फूड बनता है का, वो जो ग्राउंड नट से, उस प्रोडक्ट से लेके ऑयल से लेके सीड से लेके सारी चीजों के अंदर जो गुजरात जो है वो अलग अलग स्टेट को ये सारी सामग्रियाँ बेचता है। तो जो स्टेट दूसरे स्टेट को भी सामान बेचता है वो खुद तो प्रॉस्परस हो जाता है। Point number two is that कि वो जो दूसरे स्टेट को बेच सकता है तो वो इंटरनेशनली भी बेच सकता है, यानी कि वो एक्सपोर्ट भी कर सकता है। तो स्टेट की प्रॉस्पेरिटी रहती है कि वो खुद के लिए ज्यादा हो तब वो दूसरे स्टेट को देगा, वहाँ पर भी बचता है तो वो इंटरनेशनली देगा। यानी कि जब भी जो है स्टेट प्रोग्रेस करेगा इसकी इफेक्ट्स आपको इसी तरीके से देखने को मिल सकती है। फिर है India's export structure is more egalitarian than many large countries. तो अलग-अलग बड़े कंट्रीज जो है उससे अगर आप देखें कि भाई हमारा एक्सपोर्ट स्ट्रक्चर जो है वो थोड़ा सा अलग है, हमारा एक्सपोर्ट सेक्टर थोड़ा सा पहले तो स्टेबल नहीं है, एक अनयूजुअल तरीके के अंदर हमारे यहाँ पर एक्सपोर्ट देखने को मिलते हैं। भारत की एक प्रतिशत जो इंडियन फर्म्स है वो 38% तक का एक्सपोर्ट कर लेती है, वेरेज ये इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा है। दूसरे देशों के अंदर हम बात करें तो ब्राज़ील में 72%, जर्मनी के अंदर 68%, मैक्सिको के अंदर 67% और यूएसए के अंदर 55% का ये नंबर निकल के आता है। तो यहाँ पर जो टेंडेंसी है वो टेंडेंसी क्या है कि टॉप फाइव या top ten percentage of Indian company जो है वही ज्यादातर एक्सपोर्ट करती है। तो थोड़ी सी इनइक्वालिटी भी है भाई, यही कंपनीज ही क्यों एक्सपोर्ट करे। अगर आपकी भी कंपनी है इंडिया के अंदर आपका परफॉर्मेंस गुड है या फिर रीजनली आपका परफॉर्मेंस गुड है तो आप जो है विदेश के अंदर भी अच्छा परफॉर्म करके दिखाइए। वहाँ पर जो पैकिंग और क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स है उसको मेंटेन करें और जो प्रोडक्ट्स है आपकी उसको इंटरनेशनल मार्केट के अंदर रिले करें ताकि आप जो है इसका इम्प्रोवाइज बेनिफिट देख सके। तो यही मुद्दा है जो एमआई नामक यानी कि शाओमी नामक जो चाइना की मोबाइल प्रोड्यूसिंग कंपनी है वो भी जो है इसी पॉइंट ऑफ व्यू से विदेश के अंदर बिजनेस करना इन्होंने शुरू किया और आज जो है इनका जो है इंडिया के अंदर लार्जेस्ट सेलिंग ब्रांड बन गई है। तो इंडिया जो है ये भी ऐसा कर सकता है, अपनी प्रोडक्ट्स जो है वो अगर क्वालिटी पैकिंग और स्टैंडर्ड्स के ऊपर और ज़्यादा वर्क करे और रिसर्च वर्क के ऊपर फोकस करने के बाद जो है अपनी प्रोडक्ट्स को जो है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर छोड़ सकता है और एक्सपोर्ट के अंदर बढ़ोतरी करा सकता है देश के लिए। क्लोथिंग सेक्टर जो है, clothing incentive package boost exports of readymade garment. तो इंडिया के अंदर क्लोथ्स बनने के लिए भी आते हैं, सिलने के लिए भी आते हैं और सिर्फ पैकिंग करने के लिए भी आते हैं। तो सोलह प्रतिशत जो है यहाँ पर मैन मेड फाइबर के ऊपर भी वर्क होता है। तो यहाँ पर इंडिया जो है और चाहेगा कि और जो है मेक इन इंडिया के इनिशिएटिव के साथ जो है इस नंबर के अंदर और भी बढ़ोतरी देखने को मिले। फिर India's parent continue to have children until they get the desired number of son. ये क्या है? भारत के अंदर जब तक पुत्र यानी कि मेल चाइल्ड घर के अंदर पैदा नहीं होता तब तक जो है वो लोग बच्चे पैदा करने की साइकिल जो है चालू ही रखते हैं। तो भारत के अंदर एक सर्वे हुआ जिसके अंदर महिलाओं से पूछा गया जिनके पाँच या फिर पाँच से ज्यादा बच्चे हैं, तो उनको पूछा गया कि भाई आप इतने बच्चे क्यों कर रहे हो? तो उन लोगों ने बोला कि हमारा फैमिली का प्रेशर है, हमारे हस्बैंड का प्रेशर है, हमारे जो रिलेटिव्स है, हमारे सास ससुर है, हमारे जो घर के मेंबर है उनका प्रेशर है कि लड़का तो चाहिए। तो इसके मुताबिक यहाँ पर पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है। पाँच बच्चे की माँ जो है वो सर्वे के अंदर ये कहती है कि अगर आप के हाथ में डिसीजन हो कि आप कितनी बच्चे को जन्म देना चाहते हैं, तो उनका मैच्योरिटी ऑफ वुमेन का ये कहना है कि मैं तो सिर्फ मैक्सिमम दो बच्चे तक का यहाँ पर बर्थ देना पसंद करूँगी, इससे ज्यादा नहीं करूँगी। तो यहाँ पर जो है भारत के अंदर पॉपुलेशन कंट्रोल एक्ट आने की भी जरूरत है। तो चाइना के अंदर ये एक्ट जो है वो 40 साल पहले आया था, तो इंडिया के वो जो है उसका 40 साल पहले का नंबर था, वहाँ पर एक चाइल्ड अलाउड था, चाहे वो मेल हो कि फीमेल हो। और अगर ट्विंस नेचुरली हो जाते हैं या फिर दो से ज्यादा भी कोई भी नंबर नेचुरली हो जाते हैं तो उसके रिगार्डिंग कोई पेनल्टी या फिर ऐसी चीज नहीं है, वरना जो है पेनल्टी भी है और अबॉर्शन भी गवर्नमेंट ही कर देती थी। तो यहाँ पर जो है पॉपुलेशन को रोकने के लिए बहुत ही ज्यादा एफर्ट्स लगाने की जरूरत है। और ये जो इंडिया के अंदर एक मानसिकता फैली हुई है कि लड़का तो चाहिए ही चाहिए, ये बहुत ही नेगेटिव है। इवन यहाँ पर एक कंपैरिजन भी हुआ था सेक्स रेशियो के रिगार्डिंग कि भाई बर्थ जो हो रहा है गर्ल चाइल्ड का, उसको रोकने के लिए भी काफी सारी एक्टिविटीज होती है। भाई जो है सेक्स डिटर्मिनेशन करवा लेते हैं और अगर लड़की है तो मरवा भी देते हैं, या फिर जो है कोई कोई लोग उसको बर्थ भी दिलाते हैं। लेकिन यहाँ पर लड़के की उम्मीद के कारण बात बढ़ती ही चली जाती है और पॉपुलेशन जो है इसके मुकाबले बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो इंडिया और इंडोनेशिया का यहाँ पर कंपैरेटिव एक और रिजमेंट भी जो है डॉक्यूमेंट भी सबमिट किया गया था। India's government action would decrease substantial litigation in the tax arena. तो भाई ये क्या पॉइंट है, इंडिया के अंदर टैक्स भरने वाले एक तो लोग कम है और उसमें भी जो है कई सारे केसेस चल रहे हैं कि भाई ये सही है, ये गलत है, इन्होंने इनकम टैक्स छुपा छुपाया है, पे नहीं किया है, चोरी की है, टैक्स की चोरी की है। तो ये जो सारे मसले हैं उसके अंदर जो नंबर्स निकल के आते हैं वो है तीस प्रतिशत, छियासठ प्रतिशत पेंडिंग केसेस है, उनमें से एक पॉइंट आठ प्रतिशत जो है वैल्यू जो है वो स्टेक वैल्यू के मुताबिक मुकाबले है। और फर्दर यहाँ पर जीरो पॉइंट टू प्रतिशत जो है केसेस के अंदर यहाँ पर छप्पन प्रतिशत वैल्यू एट स्टेक लगी हुई है। तो इंडिया का जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है उसको यहाँ पर सॉल्यूशन जल्दी से लाने की जरूरत है और यूजर फ्रेंडली जो है एटमॉस्फेयर बनाने की जरूरत है। जो भी सारे केसेस पेंडिंग पड़े उसको सॉल्व आउट कराने की बहुत ही जल्दी जरूरत है। यहाँ पर एक पॉइंट है, growth in saving is not equal to economic growth. मतलब पहले इसका ही समझ लेते हैं कि सेविंग के अंदर बढ़ोतरी हो जाने से इकोनॉमिक ग्रोथ क्या हो जाता है? आंसर है नहीं हो जाता है। ग्रोथ इन इन्वेस्टमेंट होने से इकोनॉमिक ग्रोथ होता है। भाई डेटा निकाल के देखा कि भाई सर्वे ये कहता है कि ग्रोथ इन सेविंग से कुछ इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होता है, लेकिन वो पैसे जो आपने सेव किए हैं उसको अपनी सेफ के अंदर मत रखिए, बैंक के लॉकर में मत रखिए, उसको मार्केट के अंदर आके उसको फ्रीली मूव करने दीजिए, उसको घूमने दीजिए, उसको यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ होने दीजिए। आपको नहीं आता है तो बैंक में डिपॉजिट करवाइए, बैंक में डिपॉजिट नहीं करवाते तो एसआईपी कराइए, एसआईपी नहीं कराते तो आप म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट कीजिए, म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट नहीं करते तो आप जो है शेयर्स एंड स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्ट कीजिए, वहाँ पर नहीं करते तो आप सिक्योरिटी या फिर बॉन्ड्स परचेज करें। तो यहाँ से जो है आपका पैसा अगर आपके पास या लॉकर में या सेफ में नहीं पड़ा रहेगा, घर पर नहीं पड़ा रहेगा, तो वो पैसा जैसे ही मार्केट के अंदर फ्रीली मूव होगा तो आपकी जो नंबर ऑफ अमाउंट है, आपकी अमाउंट जो है वो इंक्रीज होगी और यहाँ पर जो है इकोनॉमिक ग्रोथ इन्वेस्ट करने के बाद ही देखने को मिलता है। This is the only fact and you should also fact, इस फैक्ट के ऊपर अगर आपको जांच पड़ताल भी करनी है तो आप कर सकते हो। तो collection of direct tax by Indian state and local self government are insignificantly low than their counterparts. क्या है ये पॉइंट? बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ जैसे स्टेट जो है वो खुद का गुजारा ही नहीं कर पाते हैं, सिर्फ ग्रांट्स के ऊपर ही जीते हैं और स्पेशल स्टेटस की डिमांड के ऊपर जो है अपनी आंखें मिचाकर बैठे रहते हैं।
इवन यहाँ पर जो है जीएसटी के आ जाने से क्या हो जाता है कि फिफ्टीन फाइनेंशियल कमीशन जो है उन्होंने जो बत्तीस प्रतिशत से शेयर बढ़ा के बयालीस प्रतिशत कर दिया, तो यहाँ पर बेस ईयर हटा दिया इन लोगों ने, 1971 से लेके 2011 का कर दिया। तो साउथ के जो स्टेट्स है कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, ये भी जो है ये लोग बहुत ही गुस्से में और नाराज है, आज भी जो है सरकार से नाराज है कि भाई आप जो अमाउंट हमारे लिए छोड़ रहे हो सेंट्रल से, यानी कि यूनियन गवर्नमेंट से, चाहे वो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स के लिए भी क्यों ना हो और हमारे स्टेट को रन कराने के लिए जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस लगते हैं उसके लिए भी क्यों ना हो, बल्कि हमारे पास ऐसी अमाउंट ही नहीं बचती जिससे जो हम अपने स्टेट का गुजारा कर सके। और यहाँ पर ये यूनियन से आने वाली पैसे और जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसके रिगार्डिंग यूनियन to स्टेट की बात है। अगर आप इंटरनल स्टेट की भी बात करो तो बहुत ही डाइवर्सिटी है इंडिया के अंदर। भाई गुजरात जो है वो प्रॉस्परस है, महाराष्ट्र जो है वो मुंबई के कारण प्रॉस्परस है, इवन दिल्ली जो है वो यूनियन टेरिटरी है लेकिन प्रॉस्परस है, पंजाब है एग्रीकल्चर के कारण प्रॉस्परस है, राजस्थान है वो भी प्रॉस्परस है मिक्स टर्म्स एंड कंडीशन के कारण, वेस्ट बंगाल भी थोड़ा बहुत प्रॉस्परस है, केरला प्रॉस्परस था है। लेकिन यहाँ पर मुद्दा ये है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है यूनियन से वो एक तो अलग अमाउंट है, दूसरी बात वो जीएसटी के आ जाने से उनके पास कोई ऐसे पॉइंट ही नहीं बचे जिससे कि वो अपनी बात को रख सके और खुद ब खुद जो है कुछ अर्न कर सके। तो यहाँ पर बहुत सारे मसले इसके रिगार्डिंग जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर जो टोटल रेवेन्यू अर्न की जाती है भाई स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट्स के द्वारा, वहाँ पर इंडिया, ब्राजील और जर्मनी की भी यहाँ पर एक कंपैरिजन की रिपोर्ट देखने को मिली थी। Extreme weather condition adversely impact agriculture yields. तो भारत के अंदर जो है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के जो इंफॉर्मेशन है वो आज थोड़ी सी ज़्यादा हेल्प करती है, वरना जो है क्लाइमेट चेंज और जिस तरीके से कहीं पर बहुत ज़्यादा बारिश हो जाना, कहीं पर बारिश ही मत होना, बाढ़ आ जानी, इनसे क्या है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट्स बनती है। तो यहाँ पर इंडिया के अंदर दो तरी दो टाइम ऐसा होता है कि अनइरिगेटेड एरिया जो है उसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा समस्याओं का सामना समाधान करना पड़ता है whereas compare to irrigated ones. तो यहाँ पर इरिगेशन रेगुलरली नहीं होती, वो अनइरिगेटेड एरिया मेजोरिटी माना जाता है। और यहाँ पर साल के अंदर क्लाइमेट के मुताबिक यहाँ पर दो बार ऐसे फटके पड़ते हैं जिससे वो जो भी या तो अर्न ही नहीं करते या फिर जो अर्न करते हैं वो उसको रिपेमेंट करने के अंदर लग जाता है, इतना खर्चा उसका आ जाता है ड्यू to क्लाइमेट चेंज। और क्रॉप फेलियर जो है ये भारत के अंदर बहुत ही बड़ा मसला है, या तो पेस्टिसाइड के कारण या आग लग जाने से कारण या फिर जो है फंगस या फिर कोई बीमारी हो जाने के कारण या बारिश न आने के कारण, कई ऐसे मुद्दे हैं जिसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो है पॉइंट बनता है। फिर है आज का लेक्चर का अंत, यानी कि आज इस लेक्चर के अंदर आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन जानने को मिली। नंबर्स याद नहीं रखने हैं, जो मसले समझाए गए उसको याद रखना है। Thank you so much for the discussion. Bharat माता की जय, वंदे मातरम।